हेलो फ्रेंड्स, मैं हेमा आप सबके लिए लाई हूँ पालक के पकौड़ों की रेसिपी। सर्दियों का सीज़न आ गया है तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट से बनाते हैं पालक के पकौड़े। बहुत टेस्टी बनेंगे और बहुत ही जल्दी बन जाएँगे। इसके साथ मैंने टमाटर की चटनी सर्व की है, उसकी भी रेसिपी मैं आपको लिंक में शेयर कर दूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने पालक को साफ़ करके अच्छे से वॉश कर लिया था और इसे मैंने छोटा छोटा कट कर लिया है। और यहाँ पर मैं इसमें आलू भी ऐड करूँगी और प्याज भी। तो सबसे पहले मैंने आलूओं को भी कट करके देखिए एक बर्तन में डाल लिया है और प्याज को भी छोटा छोटा कट करके एक बर्तन में डाल लिया है। आलू और प्याज पालक के साथ बहुत ही टेस्टी लगते हैं। हमारे जो पकौड़े हैं बहुत क्रंची बनेंगे। अब जो हमने पालक कट करके रखी थी उसे भी मिला लीजिए। पालक बहुत ही हेल्दी होता है और इसके जो पकौड़े हैं वो बहुत टेस्टी लगते हैं। और अगर इसमें आप आलू, प्याज या आपको कोई भी सब्ज़ियाँ पसंद हो वो ऐड कर दोगे तो वो पकौड़े आपके और टेस्टी बनेंगे। देखिए यहाँ पर मैंने सारी पालक भी हमारी मिला ली है। अब इसमें मैं बेसन ऐड करूँगी। जितने हमारी पालक है, प्याज है और आलू है उसके अकॉर्डिंग आप बेसन डालिए। यहाँ पर मैंने चार से पाँच चम्मच बेसन यूज़ किया है। और अब मैंने इसमें हींग डाल दिया। यहाँ पर मैं नमक भी मिला देती हूँ, स्वाद अनुसार नमक मिलाइए। थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डालना है हमें। तो ये रहा हल्दी पाउडर। पकौड़ों में हल्दी पाउडर ज़रूर डालिए, इससे हमारे पकौड़ों का कलर बहुत ही अच्छा आता है। अब इसे मैं पानी डालकर मिक्स कर लेती हूँ। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मिक्स कीजिए, सारा पानी एक साथ नहीं डालना है हमें, वरना हमारा जो बैटर है वो गीला हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं, बस यही वाली, ये कंसिस्टेंसी वाला हमें बैटर चाहिए था। अब इसमें मैंने तेल मिला लिया है। एक चम्मच गरम तेल डालने से हमारे जो पकौड़े हैं बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे, तो ये ज़रूर डालिए। इसे अच्छे से मिला लीजिए। देखिए यहाँ पर मैंने इसे मिला लिया है। अब चलते हैं इसके तलने के प्रोसेस की तरफ। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में पहले से तेल रख दिया था गरम होने के लिए। ये देखिए इतने छोटे-छोटे हमें लेकर इसे इस तरीके से हमें फ्राई करना है। छोटे-छोटे से आप तेल में डालते जाइए। आप देख रहे हैं मैं कितने अच्छे से इसे तेल में डाल रही हूँ। एक एक करके हमें सारे अपना जो बैटर है उसके पकौड़े तेल में डाल लेने हैं। और हमारा जो तेल है वो भी मीडियम गैस पर होना चाहिए। तेल अच्छे से गर्म कर लीजिए, फिर आप गैस को स्लो कर दीजिए। फिर उसमें हमें पकौड़ों को फ्राई करना है अच्छे से।
मैंने पकौड़ों में ज़्यादा कोई मसाला ऐड नहीं किया क्योंकि हमारी जो चटनी है वो बहुत चटपटी बनेगी, इसीलिए पकौड़ों को चटनी के साथ जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत अच्छा है, तो इसीलिए मैंने उसमें कोई मसाले ज़्यादा ऐड नहीं किए हैं। पर ये जो पकौड़े हैं ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। और मैं आपको बता दूं, यहाँ पर मैं ये जो ऑयल यूज़ करती हूँ सब्जियों में या फिर पकौड़े वगैरह के लिए, मैं सरसों का ऑयल यूज़ करती हूँ, इसीलिए आपको इसका कलर इस तरीके का दिख रहा होगा। सरसों का ऑयल बहुत ही हेल्दी होता है और इसे यूज़ करने से पहले एक बार अच्छे से गर्म कर लीजिए। कई लोगों की शिकायत होती है कि सरसों के ऑयल में से स्मेल आती है, पर आप जब इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे तो कोई भी स्मेल नहीं आएगी इसमें से। देखिए, एक बैच मेरा फ्राई हो चुका था, तो अब मैं दूसरा बैच भी इसमें डाल दिया है फ्राई करने के लिए। सारे पकौड़ों को अच्छे से गोल्डन फ्राई होने तक फ्राई कीजिए। ये पकौड़े हमें स्लो गैस पे ही फ्राई करने हैं। फ्रेंड्स, मेरा वीडियो पूरा देखिए और आपको पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना एंड मुझे कमेंट में ज़रूर बताना आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारे पकौड़े फ्राई हो चुके हैं, इसे सर्व करते हैं। ये मैंने टमाटर की चटनी के साथ सर्व किया है, इसकी भी रेसिपी मैं आपको लिंक में भेज दूँगी।